बंड़ा सुर का अंथ मेरे आविर भाव का एक मात्रो देश नहीं वो तो आरम उस चलता है कि भाव के समून अंथ का जिसने समस चगत को दूशित किया है और पुत्र गनेश मेरे प्रत्यक्ष रूप में संसार को मेरे दर्शन प्राप्ष करने के निमित तो तुम ही बनेगे तुम्हारे ही कारण मेरे श्रीभवर और मेरे चिंतामणी सिहासन व्यक्त रूप में अपना अस्दित्व भी प्राप्ष किया है इसलिए अब तुम्हारे ही माध्यम संसार मेरे विशेश सेना सेना पतियों और उन रथों का परिचे प्राप्ष करेगा जिनकी रचना में अब करने जा रहे हैं जी माता सिब दूती त्वरी ते कुल सुन्दरी नित्थे निल बता के मेरे ये भयाना का सुर्फ जिने स्वयम मैंने रचा है अपने एक ही चरण के तले संपूर्ण सेना को कुचल देंगे मात्र कोई भी शेश नहीं रहेगा इनके समक्ष रक्त चाहिए रक्त लाओ भोजन भूक लगी है मुझे भोजन भूजन जो अधिक कुछ किये बिना इतना फैंकर कम पनुत्पन न कर रहे हैं वो अशही विनाशकारी होंगे गुरुदेव अब विश्वास हुआ आपको के जो मेरा संकट बनने आएगा उसकी मृत्यू का घोल संकट तो उसी पर ही चाहेगा पर ज मृत्यूट आफकी चाहेगा की बिनाशकारी मृत्यू הפर हुआ कि बिनाशकारी मृत्यू युन शेल इतना खकरेठाओ ये मुझे नहीं भा रही ये जो मेरे इन असुरों को विचलित कर रहा है अपनी विशेश सेना और रथों को उत्पन्न करने है तू श्री माता ललिता ने अब अपनी योदा स्वरूप देवियों को उत्पन्न किया है उनके दाहिनी ओर है माता मंत्री नाथा जिनसे मंत्रणा कर श्री माता ललिता युद्ध का संचालन करेंगी और माता की बाई ओर है बरा मुखी माता दंडी ना था श्री माता ललिता की सेना पती देविये चक्र तो देवी शक्ती के पतीक है वो शक्ती जिसका न कोई आदी है ना अंत है कदाची तो वो समय आ गया है जिसका संसाथ शाक्षी बनेगा कि परमाता श्री माता ललिता की अनंद शक्ती का छोटा सा भाग भी कितनी आपार शक्ती उत्पन कर सकता है श्री माता ललिता की दिप्र उर्जा से उत्पन देवी चक्र श्री चक्र है जो अब उनका श्री चक्र राजवत का रूप धारण कर रहा है ये माता के श्री चक्र राजवत का प्रथम पर्व है जो आठ सिद्धी आठ शक्ती और दस मुत्रा देवियों का स्थान है ये माता के श्री चक्र राजवत का दूसरा पर्व तीन कर पाने का देवियों और उनकी सेना का स्थान है और तीसरे पर्व पर आठ रहस्ते योगनिया और उनकी सेन अविराजमान है चौथे पर्व पर दस में गर्व योगनिया स्थित होती है पाचवा पर्व दस कुलोत्रिना देवियों के लिए निर्धारित है चटा पर्व बारे संप्रदाय शक्तियों का नियत स्थान है सात्वा पर्व छै गुंत देवियों का स्थान है आठवा पर्व सोलह चंद्रमा कालवू गुप्त देवियों का स्थान है और इन सभी पर्वों से उचा स्वयम प्रभू भैरव द्वारा रक्षित नवा पर्व वो पर्व है जहां स्वयम श्री माता ललिता विराजमान रहती है तेव ड़्य से लाव एडर करेंग तेव्यम श्री माता है माता है घरिम श्री माता है इशितक वस्री पर्वेश्टOS लगन श्री माता है ताइं और माता मंत्री नाथा का गे चक्र राजरत है जिसका फैलाव साथ योजन के शेत्र में है जिसके साथ पर्व है और जिसके सारथी हसंतिका देवता है और बाई और माता दंडी नाथा का क्री चक्र राजरत है जो छे योजन उचा है और जिसके छे पर्व है और सारथी है देवी स्तंबिका इनमें सोला वाम देविया छे तंडनी देविया और असी कांग जैसे भैरव स्थित है नाम करशिणी नाम करशिणी युद्ध का शंखनात था ये माता ललिता ने इस शंखनात से युद्ध के आरंब की घोशना की है अब किसी समय भी अमरपूर पर उनका आक्रबन हो सकता है युद्ध का आरंब किया है उन्होंने तोने भी क्याद होना चाहिए कि असुर महानायक भंडा सुर्वी कुले उत्तर देने के लिए दत पर है को जाँ değiş eighth को जाँ चाहिएwo जाँ जाँ असरों के महा नयाख बंडा सर को परा मिरी यह से युद्ध की कोशिना करो इस भयंकर हुंकार का स्वर तो अमरपुर अथ्वा उसके निकट से ही आता प्रतित हो रहा है यह सुरी हुंकार तो इसी बात का संकेत है कि उस दुष्ट भंडा सुर को अपनी भयंकर नियती से भेट करने की अत्यान शीग्रिता अवश्य प्रणाम माता अब भंडा सुर को ग्यात होगा कि किस प्रचन शक्ति के रूप में उसका विनाश इसकी और बढ़ रहा है अग्रमार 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 कर दो लू आप एूट और शुजञत doesn't that कर दो पेटाश्री, आचानक से ये पक्षी यहां क्यों मंड़ाने लगे? मृत्रकों के शरीर में, अपना आहार ढूनने वाले ये पक्षी, अवश्य उस भोजन के लिए प्रस्तूत हुए हैं, जो हम उस नारी और उसकी सेना कर्द करने के उपराई, इनके समक्ष प्रस्तूत करेंगे, नहीं, अप्षकुन है ये, बोर अप्षकुन है हमारे लिए, बोर अप्षकुन है हमारे लिए, बोर अप्षकुन है हमारे लिए ये दूसरा अप्शकुन है ये और भी बड़े संकट का संकेत है इन संकेतों को सहस्ता से लेने की भूल मत करो भंड़ा सूर ये अप्शकुन है इस शितावनी को समझो कदाचित तुम्हारे ये महासूर पर्याप्स नहीं है इसलिए शिर्षता कर किसी अभेदय योज्ञा कर निर्मान करना होगा यो इस युद्ध के परिणाम को तुम्हारे विपरिज जाने से रोख सके तुमारे विंपरित जाने से रोख सके तुमारे विंपरित जाने से रोख सके शबादे गुरू ने, इन तु हमें किसी विशेश रेजना पर कौन या अपश्बता ने यह तरेख नारी अपनी सेना के साथ यहां बढ़ रही है और आम सब मिलकर इस पर इसना विचार कर रहे हैं यह हमारे पिता असुर महानाय बंड असुर को कदापी शौबा नहीं देखा मेरा सुझाब है आप अमने नसुरों को मुख्त कर दीजी जो पल भर में उस सेना को रॉंच करना देंडियों माता के कथन के अनुसार अब तक तो भंड असुर को इसका अभास हो गया होगा कि उनकी सेना अमरपुर की ओर बढ़ रही है पुत्र गणेश जी प्रभू इन तीनो रथों के आगे बढ़ने का अभास मात्र भंडा सुर को ही नहीं अपितु समस्त जगत को हो गया होगा हाँ प्रमदेश अध्धुद्र शही तीनो विशाल रथ एक साथ कती मान हो रहे हैं जारिवे संसार के कितने ही बड़े शक्ति क्यों नहों मुझे और मेरे राच्चे को कोई आने नहीं पहुचा सकता शत्रु और उसकी सेना के अस्त्र शास्त्र के बल के भेट को ग्यात किये बिना हमें अपने अस्त्रों का जुनाफ नहीं करना चाहिए उनके सभी कुप्ट बेद कियात करने है तू अधकाल एक कुप्चर बेजो गुप्चर? विजितकार की भली तो हमारी माता की प्टी थोटी है हमें भावन में चल कर देखना चाहिए हां ये हमारी सुहक का प्टी हमारी सिंदूर का रंग सिहा कैसे हो गया क्या हुआ है क्या हुआ है सेर प्रतम हम सबकी माम का सिंदूर स्वत्य ही स्याह हो गया और अब हमारे मंगल जोत्र भी तूटकर बिखर गए ये प्शकुन तो और भी बड़े अनिश्ट का संकेत भंडा सुट असुर गुरू ये किस अनिश्ट की बात कर रहे है असुर राज किस तो भागय के पूर्व सुचना है ये माता पराशप्तिती जे माता पराशप्तिती जे शीगरी असुर महा सबा ही तू सभी असुर महा मंत्रियों और सीनापतियों को प्रस्तोत करो निश्चिंद रहिया, सुर्गुरू इतनी भी विकट स्थिती क्यों ना हो मैं उसका सामना करने में सक्षम हूँ जो भी मातापारा शक्ते के मार की बाधा बनेगा इन्हें रोकनेका प्रियास करेगा वो स्वयम प्रियांत को आमन दृप करेगा अपने प्राक्रम से हमने देव राजिंद्र को पराजित किया है एक नहीं अनेको ब्रहमांडों में आप का अधिपत्य अस्थापित किया है तो हमारे सवक्ष यह अकेली नारी उस दुर्बल गिलहरी के समान है जो मूर्खत वर्ष किसी विशाल काई गच को चुनोती दे बैठी है वो अकेली नहीं है परनाम असुर महानायत हमारे गुप्चर ने सोचना दी है यह एक नहीं यह एक नहीं तीन रत अमत्पूर की और बढ़ रहे हैं अब भंडा सुर्जानेगा नारी की वास्तविक शक्ती जब उसका संघार करेगी माता परा शक्ती अधर्मी कितना भी बलशाली क्यों ना हो धर्म की एक ही ललकार उसे विचलित करने के लिए परियाप्त होती है